हलो फ्रेंड सावर यौल, आज मैं कुछ वर्प्स लेकर की आई हूँ, जो डिस्क्राइब करेंगे कि लिक्विट को पीने के लिए हम कितने तरीके से उन वर्प्स का यूज कर सकते हैं और उनके बीच में बेसिक अंतर क्या हैं सो विदाउट वेस्टी आनी टाइम, चलिए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं किसी भी लिक्विट को पीने के लिए जो हम सबसे पहला और जेनरल वर्प यूज करते हैं वो है ड्रेंक, ये हम सभी जानते हैं ये एक वर्ब है और इसके पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म होते हैं ड्रेंक एंड ड्रंक, मिंस ड्रेंक एंड ड्रंक और अगर मैं बोलना चाहती हूँ कि हमें खूब पानी पीना चाहिए तो मैं बोलूँगी जब हम किसी लिक्विट को बहुत आराम आराम से आवाज के साथ जुसकी लेले करके पीते हैं उसे हम बोलते हैं सिप, मिंस हमेशा आवाज के साथ नहीं, जनरली लोग ऐसा करते हैं उसे हम बोलते हैं sip ये भी एक regular verb है और इसके past और past participle form होते हैं sipped and sipped means all three forms are sipped, sipped and sipped और अगर इसके लिए कोई example नहीं तो हम बोल सकते हैं she sipped the hot coffee carefully उसने गरम coffee को बहुत care के साथ में पिया हमारा next verb है अगर हम हिंदी में बोलना चाहते हैं घूट घूट करके पीना means liquid को लेना और फिर उसको swallow कर लेना एक तरीके से निगल लेना इसके लिए जो हम verb यूज करते हैं वो होता है gulp ये भी एक regular verb है और इसके past और past participle forms होते हैं gulped and gulped means इसके त्री forms देखें जो regular basis में ह okay अब हम इसके लिए लेते हैं example और example हम बोल सकते हैं she gulped the tea quickly उसने क्या किया बहुत जल्दी ही टी को क्या कर लिया निगल लिया एक तरीके से means उसको आराम से पीना था या whatever लेकिन उसने क्या कर लिया उसे गूट-गूट करके जल्दी जल्दी निगल लिया अब किसी liquid को अगर हमें गटा-गट पीना है फटा-फट पीना है उसके लिए जो हम वर्ब यूज़ करते हैं वो है swig means पूरा का पूरा glass लिया और पानी को अगर गटा-गट पी लिया तो हम वर्ब यूज़ करेंगे swig ये भी एक regular वर्ब है और इसके past और past participle forms होते है swig and swigged और इसके लगर हम कोई example बोलना चाहें तो we can say that he swigged water with great gusto मतलब उसने बहुत ही उत्साह के साथ पानी पिया लेकिन कैसे पिया फटा-फट गटा-गट तो ये था आज का ये बहुत ही useful वीडियो जिसमें हमने cover किये पीने के कई सारे तरीके और उसे English में क्या बोलते है है नहीं बहुत important ऐसी बहुत सारे important information के लिए अभी तक नहीं जुड़े है इस channel से तो please जुड़ जाएए like कीचे, subscribe कीचे, comment कीचे और please wait कीचे next video का till then take care of yourselves, bye-bye